Hello everyone, welcome to KV TEACHERS GUILD. So बच्चों, अभी हम डिस्कस करेंगे सेकेंड क्लास इंग्लिश के सेकेंड चैप्टर आउट आउट के Question and Answers. तो इस चैप्टर की रीडिंग और एक्सप्लेनेशन हम प्रीवियस वीडियो में कवर कर चुके हैं। अभी चैप्टर के एंड में जो क्वेश्चंस आपको गिवन है उनके क्या पॉसिबल आंसर्स हो सकते हैं, इसे हम डिस्कस करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं। Answer the following questions. First is, what games do you like to play with your friends? आप अपने फ्रेंड्स के साथ कौन से गेम्स खेलना पसंद करते हैं? Which games you like to play? तो जो भी गेम्स आप अपने फ्रेंड्स के साथ खेलते हैं उनको आप लिखेंगे। I like to play, I like to play for example kho kho या फिर कबड्डी और स्टापू या फिर, अ, कोई और क्रिकेट आप खेलते हो। जो भी गेम आप अपने फ्रेंड्स के साथ खेलते हैं उन गेम्स के नाम आप लिखेंगे। I play, I like to play this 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 game with my friends. Okay, ये फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है। Next is, have you played bat and ball? क्या आपने बैट एंड बॉल खेला है? अगर खेला है तो आप येस लिखेंगे, खेला ही होगा। नहीं खेला तो आप लिखेंगे no, I have not played bat and ball. Otherwise yes, I have played bat and ball. हाँ, मैंने बैट एंड बॉल खेला है। Next is, Babli made a ball using a few rags, paper, wool and string. हमने देखा बबली ने एक बॉल बनाई रैग्स को, रैग्स मतलब पुराने जो कपड़े होते हैं, फटे पुराने कपड़े, उनको यूज़ करके, पेपर को यूज़ करके जो वेस्ट पेपर्स थे, वुल ऊन को यूज़ करके, और फिर स्ट्रिंग धागे को यूज़ करके, इन सभी चीज़ों को राउंड किया और फिर स्ट्रिंग से उनको लपेट दिया, टाई कर दिया। Now have you tried to play a game using the things around you? क्या आपने कभी अपने आसपास चीज़ों को यूज़ करके कोई गेम खेला है? What did you play? कौन सा गेम आपने खेला है? Name the things that you use to play. कुछ चीज़ों के नाम लिखिए जो आपने यूज़ की उस गेम को खेलने के लिए। Talk about it in the class. Class में आप उसके बारे में बात कर सकते हैं। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स फाइव स्टोन्स खेलते हैं। आसपास से जो पेबल्स हैं, स्टोन्स के छोटे छोटे पीसीज आप कलेक्ट कर लेंगे, फाइव पीसीज रखेंगे। Then ये गेम होता है, इसमें एक जो पेबल का पीस है उसको आप उछालते हैं, आप इन दी एयर हवा में उछालेंगे, तब तक बाकी के जो पेबल पीसीज हैं वन बाय वन उनको आपको कलेक्ट करना है। और फिर जब वो पेबल पीस ऊपर से नीचे आएगा जो आपने उछाला था उसको भी कैच करना है। ओके, इस तरीके से गेम होता है अगर आपने खेला है।
इसको आप लिख सकते हैं या फिर इसके अलावा कोई और गेम आपने खेला हो जिसके लिए आपने आसपास की चीज़ों को यूज़ किया हो, मार्केट से कुछ खरीदने की ज़रूरत आपको ना पड़ी हो, तो वो आप यहाँ पर लिखेंगे। Now read pages ten to eleven of the story again. Again मतलब फिर से स्टोरी का पेज नंबर टेन और इलेवन आपको रीड करना है। And number the following sentences in their correct order. नीचे कुछ सेंटेंसेस आपको गिवन है, उनको फिर करेक्ट ऑर्डर में लिखना है। तो रीड करते हैं page number ten and eleven. Okay, starting से ही है, क्विकली रीड करेंगे क्योंकि हम पहले कर चुके हैं इसको। इट वॉज अ हॉलीडे, छुट्टी का दिन था। Jeet and Babli were playing, Jeet और बबली खेल रहे थे। दे प्लेड मेनी गेम्स, बहुत सारे गेम्स उन्होंने खेले। Both of them skipped the rope, दोनों ने पहले रोप स्किपिंग की, रस्सी कूद खेला। They played hide and seek, फिर उन्होंने लुका छिपी खेली, हाइड एंड सीक खेला। Babli and Jeet decided to play bat and ball. Then Babli और जीत ने डिसाइड किया कि वो बैट एंड बॉल खेलेंगे। Jeet got ready to throw the ball, Jeet ready हो जाता है, तैयार हो जाता है बॉल को थ्रो करने के लिए, बॉल फेंकने के लिए। Jeet threw the ball, Jeet ball को फेंकता है। Babli hit the ball, Babli ball को हिट करती है बैट से। The ball went into Mohit's garden, ball Mohit के गार्डन में चली जाती है। But his house was locked, लेकिन मोहित का जो हाउस है वो लॉक्ड होता है, उस पर ताला लगा होता है। They could not find the ball, ball उनको नहीं मिलती। सो द गेम स्टॉप्ड, इसीलिए गेम स्टॉप हो जाता है, रुक जाता है। ओके, नाउ क्वेश्चन में जो सेंटेंसेस गिवन है उनको देखते हैं। सीक्वेंस में लगाना है आपको, पहले क्या हुआ, then number second third. Babli hit the ball, Babli ने बॉल को हिट किया। जीत थ्रू द बॉल, जीत ने बॉल को फेंका। The ball went into Mohit's garden, Mohit के गार्डन में बॉल चली गई। Jeet got ready to throw the ball, Jeet ready हो गया बॉल को थ्रो करने के लिए। दे लॉस्ट द बॉल, उनकी जो बॉल थी दे लॉस्ट इट, वो उन्होंने खो दी। तो सबसे पहले तो जीत रेडी होता है बॉल को थ्रो करने के लिए, नंबर वन। उसके बाद वो बॉल को थ्रो करेगा, Jeet threw the ball, number two. Then Babli ball को हिट करेगी, नंबर थ्री। देन जो बॉल है वो मोहित के गार्डन में चली जाएगी, this is number four. And finally they lost the ball, उनकी बॉल फाइनली खो जाएगी। ये सही सीक्वेंस है। Next is read the words below each picture. Her picture के नीचे जो वर्ड्स हैं उनको आपको रीड करना है, पढ़ना है। So an egg, an engine, an elephant. An मतलब एक। So this is an egg, ये एक एग है। This is an engine, this is an elephant. Now a pen, a means भी एक होता है, अ पेन एक pen, a pencil, a bell, A kettle, a hen, a well. Okay, अभी यहाँ पर कुछ वर्ड्स के आगे हमने देखा अ लगा है, कुछ के आगे एन लगा है। प्रीवियस चैप्टर में भी ये एक्सरसाइज थी। तो हम जानते हैं जो वर्ड्स वॉवल से स्टार्ट होते हैं, जहाँ पर वॉवल साउंड आती है पहले, वॉवल्स हमारे फाइव हैं, A E I O and U. Previous chapter की एक्सरसाइज में ए से आपको वर्ड्स गिवन थे, अभी ई से गिवन है। जितने भी वर्ड्स इन वॉवल साउंड से स्टार्ट होते हैं, शुरू में अगर ये आती है तो उनके आगे हमेशा एन आएगा। जैसे एन एलिफेंट, क्योंकि यहाँ पर ई है, एन इंजन, ई है अगेन, एन एग। ओके, ये बेल है, इसके आगे बी है, ए ई आई ओ यू में से कुछ नहीं है, इसलिए अ लगा है, a bell. Okay, similarly pencil, a pencil, क्योंकि ये पी है। अगर पी ना होता, ई होता, एंसिल ये होता, तो फिर एन एंसिल होता। ओके, अ पेन, जो ई की साउंड है वो मिडल में है, स्टार्टिंग में नहीं है, इसलिए आ लगा। अगर ये स्टार्टिंग में होती तो फिर एन लगता। क्लियर? चलिए next. Now ready, read the story out out again and fill in the blank. फिर से स्टोरी आउट आउट आप रीड करेंगे और फिर ब्लैंक्स को फिल करेंगे। देख ली होगी आपने। Write the names of the children in the story. Story में जो चिल्ड्रन बच्चे हैं उनके नाम आपको लिखने हैं। सो, बच्चों के नाम क्या थे? Babli and Jeet and Babli. Answer आप लिखेंगे Jeet and Babli. Three places हैं लेकिन दो ही चिल्ड्रन थे, दो में ही आप फिल करेंगे। Next is write the items that the children used to make a ball. किन आइटम्स को बच्चों ने यूज़ किया बॉल बनाने के लिए, टू मेक अ बॉल, उनको आपको लिखना है। क्या बबली ने यूज़ किया था? बबली यूज्ड फ्यू रैग्स, उसने कुछ पुराने कपड़े लिए, पेपर, वुल, इन तीनों को यूज़ करके उसने बॉल बनाई और फिर उसको टाई किया एक स्ट्रिंग से। So rags, paper and wool. Rags, paper and wool. Okay, next. Now next is write the opposite of the following words. One has been done for you. इनके ऑपोजिट्स आपको लिखने हैं। अप का ऑपोजिट होगा डाउन, अप मतलब ऊपर, डाउन मतलब नीचे। नेक्स्ट is in, इन मतलब अंदर, इनका ऑपोजिट होगा आउट, आउट मतलब बाहर। सो Out यहाँ पर आप लिखेंगे out. Next is open. Open मतलब खुला हुआ, इसका ऑपोजिट होगा क्लोज्ड। क्लोज्ड मतलब which is closed, जो बंद है। नेक्स्ट is fat. फैट मतलब थोड़ा वेट ज़्यादा हो जिसका, इसका ऑपोजिट होगा थिन। फैट मतलब मोटा एंड थिन मतलब पतला, थिन। नेक्स्ट इज हॉट, गरम, इसका ऑपोजिट होगा cold. Next is small. Small मतलब छोटा, इसका ऑपोजिट होगा बिग। बिग या फिर लार्ज भी आप लिख सकते हैं, big. Okay, so up, down, in, out, open, closed, fat, thin, hot, cold, small, big, ये ऑपोजिट वर्ड्स हैं। Now next, join the sentences using and. Write it in the given space. One has been done for you. दो सेंटेंसेस आपको गिवन है, उन्हें आपको एंड से ज्वाइन करना है, ज्वाइन करके वन सेंटेंस बनाना है। For example, Suresh went to school. Suresh school जाता है, गया। Gopal went to school, Gopal school गया। तो यानी कि सुरेश और गोपाल दोनों स्कूल गए। आप लिख सकते हैं Suresh and Gopal went to school. Similarly, I like to eat mangoes, मुझे मैंगोज खाना पसंद है। I like to eat grapes, मुझे ग्रेप्स खाना पसंद है। यानी कि मुझे मैंगोज और ग्रेप्स दोनों ही पसंद है। तो आप लिखेंगे I like to eat mangoes and grapes. Okay, next. Next is the cat sat on the mat, the dog sat on the mat. Cat mat के ऊपर बैठती है, बैठी। डॉग मैट के ऊपर बैठा, यानी कि कैट और डॉग दोनों मैट के ऊपर बैठे। तो आप लिखेंगे the cat and the dog, the cat and the dog sat on the mat. Okay, next. Next is this ball has yellow dots on it. इस बॉल के ऊपर येलो डॉट्स हैं, येलो डॉट्स हैं। Next, this ball has also has green dots on it. इसके, इस बॉल के ऊपर ग्रीन डॉट्स भी हैं, यानी कि बॉल के ऊपर येलो एंड ग्रीन दोनों ही डॉट्स हैं। तो आप लिखेंगे this ball has This ball has yellow and green, yellow और ग्रीन डॉट्स ऑन इट. इसके ऊपर येलो एंड ग्रीन डॉट्स हैं। Next is there are tables in my classroom. मेरे क्लासरूम में देयर आर टेबल्स, टेबल्स हैं। There are chairs in my classroom. मेरे क्लासरूम में चेयर्स हैं, यानी कि क्लासरूम के अंदर टेबल्स भी हैं और चेयर्स भी हैं, तो टेबल और चेयर्स दोनों हैं। तो आप कहेंगे there are tables and chairs, tables and chairs, chairs in my classroom. दो सेंटेंस की बजाय ये एक सेंटेंस आप लिख सकते हैं। ओके, तो इस तरीके से आपको दो सेंटेंसेस को ज्वाइन करना है यूजिंग एंड, एंड को यूज़ करके। दोनों में जो अलग-अलग चीज़ें कही गई है। I like to eat mangoes, I like to eat grapes, which means I like to eat mangoes and grapes, दोनों मुझे पसंद है। The cat sat on the mat, the dog sat on the mat, यानी कि the cat and the dog sat on the mat. The ball has yellow dots on it, the ball also has green dots on it, यानी कि this ball, sorry, this ball has yellow and green dots on it. There are tables in my classroom, there are chairs in my cla-, classroom, so there are tables and chairs in my classroom. Now let us do activity है, choose a partner. एक पार्टनर आप चूज कर लेंगे क्लास से। Imagine you both are Babli and Jeet. Imagine करेंगे आप एक जीत है, आप में से एक बबली है। इनैक्ट दिस स्टोरी, इस स्टोरी को आपको इनैक्ट करना है, एक्ट करना है एक बबली के जैसे। पहले, अ, दोनों जो बच्चे हैं आप रोप स्किपिंग करेंगे, फिर आप बैट बॉल खेलेंगे, बॉल आपकी चली जाएगी, आप जाएँगे ढूँढने, रूम लॉक होगा। इस तरीके से क्लास में आपको ये प्ले परफॉर्म करना है, नाटक। You may use some words from the story for dialogues. Dialogue के लिए आप स्टोरी से कुछ वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं। ये एक्टिविटी आपको क्लास में करनी है। And also ask your grandparents, अपने ग्रैंड पेरेंट्स से, ग्रैंड फादर ग्रैंड मदर से, या फिर अपने पेरेंट्स से, मम्मी पापा से भी आप पूछेंगे to tell you about a game that they had played in their childhood. Childhood मतलब बचपन। अपने बचपन में वो जो गेम्स खेलते थे उनके बारे में आपको उनसे पूछना है। Find out about it in detail. उस गेम के बारे में डिटेल में फाइंड करेंगे, कैसे वो खेला जाता था, उसको खेलने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत होती थी। The next day speak about it in the class, और नेक्स्ट डे आकर आप क्लास में उसके बारे में बताएँगे। ओके, दैट्स ऑल स्टूडेंट्स। इसी के साथ सेकेंड चैप्टर ओवर होता है। Thank you so much for watching.